जै बजरंग बली की दोस्तों, दोस्तों आज की इस फीडियों में हम आपके लिए बहुती खास जानकारी लेकर आए हैं दोस्तों ऐसा कौन व्यक्ति है जो कि अपने जीवन में धन कमाना नहीं चाता है कौन ऐसा व्यक्ति है जो अपने जीवन में प्रसनता नहीं चालता है। ऐसा कौन है जो प्रभु की भक्ती करता है लेकिन अपनी मनुकामनाओं को पूरी करना नहीं चालता है। दोस्तों ये तो हम सभी जानते हैं कि बजरंग बली एक ऐसे देवता हैं जो बहुत ही साधारण से उपाय करने से ही प्रसंद हो जाते हैं और अपने बक्त की हर प्रकार की मनोकामना को पूरा करते हैं लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक खास तरह की मनोकामना को पूरा करने के बारे में उपाय बता रहे हैं दोस्तो जीवन में जब किसी व्यक्ति के जीवन में बुरा समय आता है तो अक्सर व्यक्ति करजे के गहरे में फच जाता है और करजा लेकर के अपने जीवन को अंदकार में कर लेता है दोस्तो वैसे तो करजा लेना कोई बुरी बात नहीं है लेकिन कभी-कभी जब समय बुर लेकर आये हैं बजरंग बली की किरपा प्राप्त करने का ऐसा उपाय लेकर आये हैं जैसे करने से बजरंग बली की किरपा ऐसी होती है कि करजों करोडों का करज भी जो है बड़े आराम से उतर जाता है दोस्तों बजरंग बली को वैसे भी विगन हर्ता से भी जादा बड़ा तो बजरंग बली का पोजन भी विकिन हर्ता गणेश के बाद ही किया जाता हैите कि गणेश इसा वरदान परापत है इसलिए जो भी उपाई हम आज बताएंगे आपको उसमें पहले आपको गणेश जी की पूजा करने है। ऑसके बाद आपको हनुमान जी की works है जिसे करने से का जाता है कि करोडों का करज भी हो जाएगा माफ किसी भी हनुमान मंदल में बस आपको यह चोटी चीछ चड़ा देनी है दोस्तों कहते हैं यह उपाई करने के बाद करोडों का कर्ज तो माफ होई जाता है साथी साथ व्यक्ति बहुत ही जल्दी नर्दन से जिए धनवान वन जाता है करोरपति बन जाता है प्स縮 कर देना है इस उपाय को करने लिए आपको अपने घर में भी बना सकते हैं घी मिला करके आप इसका चूर्मा बनाएं उसके बाद अपने घर के नजदीक जहां भी आपको हनुमान मंदिर नजर आए जो भी आपके घर के आसपास मंदिर हो हनुमान मंदिर हो चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो इससे कोई फरक नहीं पड़ता है दोस्त बस हनुमान जी का मंदिर होना चाहीं वहाँ जाकर के आप इस चूर्मे का या फिर इस रोट का भोग लगा दे दोस्तों भोग लगाने के बाद आप वहीं पर बैठ करके एक बार हनुमान तालिष्या का पाड़ करें उसके बाद आप एक गुप्त चोपाई है उसका भी आ अब निदी के दाता अस्वरदीन जाने की माता इस गुप्त चौपाई का आप 108 बार या फिर 7 बार जाब करें अगर आप में शमता है आपको समय है तो आप 108 बार करें अच्छा रहेगा अनेता आप किवल 7 बार करें उसके बाद आप इस पर साथ को उठा करके अधिक से अध पक्राफ नहीं पढ़ता है कि यह उपाई कर लिया करों का करच भी तो यह करूद दो सज बाद दोस्तों क करने में समर्थ नहीं है तो हम आपको एक उपाय और बताते हैं दोस्तों कहते हैं इस उपाय को करने वाला गर्टी करजे की समस्चा से तो मुक्ति पाही रेता है साथी साथ वे इतना धनवान हो जाता है कि और लोगों को करजा देने लगता है दोस्तों इस उपाय को आपको सुबह सुबह के प्रमोत के समय में करना पड़ेगा सरब इसमें यही समस्या है अगर कहें तो आपके लिए दोस्तों अब अरना आपको मेनत और लगन और सची सर्दा हो तो यह समस्या कोई समस्या नहीं है दोस्तों दोस्तों बगवान के लिए कोई भी कारे करना बहुत ही सुब माना जाता है और बहुत ही फल्दाई होता है तो दोस्तों आपको केवल अपने जीवन में बगवान को अपना लेना है हनुमान जी को अपने जीवन में उतार लेना है आपके सभी समश्याओं का अंत हो जाएगा दोस्तो चलिए बात करते हैं दूसरे उपाय के बारे में दोस्तो आपने पीपल का तो नाम जरूर सुना होगा पीपल का फ्रिक्स भी देखा होगा दोस्तो क्या आपको पता है कि सुबह सुबह के समय यानि ब्रह्मुरत के समय इस पीपल के विख्ष पर देवताओं का बास होता है। नहीं होती है वह मुलायम होती है और सूखी नहीं होती है इसलिए आप उने ले अन्यता अगर आपको अच्छी पत्या मिले जो कटी वटी ना हो खंडित ना हो चाहे वो बड़ी हो आप वो ले और वी उत्तम रहेगा दोस्तों अब आपको हनुमान जी पर जो सिंदूर चडा लिख दे अगर आपकी मनोकामना ज्यादा बड़ी है और आपको लगता है कि उस पत्ती के ऊपर आप नहीं लिख पाएंगे तो आप किसी भी टेप की मदद से एक कागज उसके ऊपर चिपका दे और उस कागज के ऊपर लाल रंग के पैंस से अपने पूरी मनोकामना लिख दे उसके बाद दोस्तों उस 11 पत्ती को जिस पर आपने मनोकामना लिखी है उस पत्ती को मोड करके आप पांच पत्ती उसके नीचे जिस पर आम नाम लिखा है और पांच पत्ती उसके ऊपर लगा दे उसके बाद उसे एक कलावे की साहता से पांग दे और उसके बाद अप कोई भी लारंकी या फिर बगवे रंकी जैसे कि बूंदी के लड़ू या चली भी इस प्रकार की कोई मिठाई अपने साथ ले करके चाहें और इन ग्यारा पत्यों को आप हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दें और वहां पर बैठ करके एक बार बजरंग बाड़ का पा आप उसे लेकर आए अपने परिवार जनों के साथ अन्य व्यक्तियों के साथ से बाटे और खुझ भी खाएं दोस्तों अगर आपने यह उपाए केवल साथ दिन कर लिया आपको यह उपाए हफते में केवल एक ही दिन करना है इस प्रकार से आपने साथ हफते अगर इस समस्या नहीं होती है और उसे घर्म परिवार में हमेशा सुक समर्दी और एश्वर्य का माहौल बना रहता है हर एक परिवार का सदश्य सदेख खुझ रहता है प्रसनेचित रहता है दोस्तों अकर आप यह दोनों उपाए करने में शक्षम नहीं है तो इसके लिए आज की वीडियो में हम आपको विशेष रूप से एक तीसरा उपाए भी बताने जा रहे हैं आप उस उपाए को कर लीजिए तो भी आपके उपर से करजे मुक्ती की सभी समस्याएं करजे की जितनी भी समस्याएं आपके उपर है करजा मुक्ती हो जाएगा और आपके सभी समस्या से आपको हमेशा के लिए चुटकारा मिन जाएगा तो से इस उपाई को भी आपको पत्तों से करना है लेकिन इस बार आप पत्त पीपल के नहीं पांद के लेने हैं जी हाह दोस्तों आप इसकी पूरी वादी भी जाल ले आप कोई भी नसीला परदार्त ना डालें या ना डलवाएं उसे विशेश रूप से कह दें कि कथा या जर्दा इसमें ना डालें आपको केवल एक मीठा पान मनवाना है और उसके अंदर आपको डलवानी है एक लोग इस प्रकार से आप उसे साथ पान तयार करवाएं और सा इसी भी हनुमान मंदिर में जाएं और वहां जा करके आप अपने हाथ में इन सातों पानों को उठा लें और हनुमान जी को दिखाते हुए कहें कि मेरी जो भी समस्या है चाहिए वो करजा मुक्ती की हो नौकरी पाने की हो नौकरी महार रही को रुकावट हो विवा में आन अब आप इन सबी समस्याओं से हमें मुक्ति दिलाएं। तो ऐसा कहते हुए आप हनवान जी को इन साथ के साथ पान को चड़ा दें। उसके बाद हनवान जी की साथ बार प्रकरमा भी करें। और वहां बैठ करके एक बार बजनगमार का पाठ करें। दोस्तो यह करने के साथ को रूप में ही सही। अगर आप वापस ले आएं तो आपकी समस्याओं कभी भी आपका पीछा नहीं छूड़ती है। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय बजनक मली भी वश्य लिखें दोस्तों इससे आपको अन्मान जी की विशेष क्रिपा परापत होती है। दोस् संपूर रूप से और उसका परिवार भी पूरे रूप से खुस है, परसन है। दोस्तों आज की इस वीडियो में केवले इतना ही कल फिर आप सम उलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए देव में जाते धन्यवाद और कमेंट बॉक्स में जय बजनक आप ली लिखते रहें।